हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। स्वागत है बच्चों मेरे YouTube channel chemistry classes by Aman Thakur. तो आज का जो हमारा टॉपिक है, आज हम डिस्कस करने वाले हैं reduction of carboxylic acid. इस पूरे लेक्चर के अंदर हम इस पूरे रिएक्शन के खास खास बातों को समझेंगे, इस रिएक्शन की खास बातें क्या हैं उनके बारे में बात करते हुए प्लस इसके मैकेनिज्म को डिस्कस करेंगे कि इस रिएक्शन का मैकेनिज्म किस तरह से चलता है, ताकि आपको ये रिएक्शन याद करने की जरूरत ना पड़े, बल्कि आपको इसके पीछे का कंसेप्ट समझ आ जाए। तो कंसेप्ट को समझते हुए चलो शुरू करते हैं आज के लेक्चर को। अब मैं बात कर रहा हूं reduction of carboxylic acid. हमें सिंपल सा मतलब है, रिडक्शन का मतलब क्या होता है। अगर मैं सिंपल सी बात करूं, रिडक्शन का मतलब क्या है मेरे पास, तो एडिशन ऑफ हाइड्रोजन या रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन। तो जब मैं carboxylic acid की बात करता हूं, तो जब मैं इसकी रिडक्शन करवाता हूं तो रिडक्शन के बाद मुझे मिलता है primary alcohol, तो मुझे मिलता है primary alcohol. और रिडक्शन करवाने के लिए जो मेरे पास reducing agents है, हमें सबसे पहली बात जो हमें याद रखनी है वो हमें याद रखनी है कि हमें strong reducing agent की ज़रूरत पड़ती है। पहली ही बात हमें जो याद रखनी है वो हमें ये याद रखनी है कि जब भी carboxylic acid की हम रिडक्शन करवाएंगे तो हमें strong reducing agent की ज़रूरत पड़ेगी। Strong reducing agent कौन से? या तो मेरे पास लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड हो या diborane हो। दोनों के दोनों केसेस में हम या तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड यूज कर सकते हैं या diborane यूज कर सकते हैं। दोनों में से किसी को भी यूज करेंगे तो हमें हमारा क-, जो carboxylic acid है उससे जो हमारा alcohol है, जो हमारी रिडक्शन है वो कंप्लीट हो जाएगी। अब इसमें मैंने कही है strong reducing agent हमें चाहिए, इसका मतलब इसमें हमें एक चीज और याद रखनी है कि अगर हम लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की जगह L I A L O H, L I A L H four की जगह पे अगर मैं सोडियम बोरोहाइड्राइड लूं, सोडियम बोरोहाइड्राइड अगर मैं यूज करता हूं तो मेरी रिडक्शन नहीं होगी। N A B H four को अगर मैं यूज कर रहा हूं तो मेरी रिडक्शन नहीं होगी। क्यों? क्योंकि ये इतना strong reducing agent नहीं है, ये इतना strong reducing agent नहीं है कि मुझे रिडक्शन करके दे दे carboxylic acid की। तो अब तक मेरी ये बातें क्लियर होगी, या तो हम लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड को यूज कर सकते हैं या हम diborane को यूज कर सकते हैं, पर हम सोडियम बोरोहाइड्राइड को यूज नहीं कर सकते हैं रिडक्शन में, क्योंकि ये strong reducing agent नहीं है। ठीक है, अब इसमें एक और चीज जो खास चीज हमें, इंपॉर्टेंट चीज हमें पता होनी चाहिए कि जो इसका रिडक्शन का जो पाथवे है, जो रिडक्शन होके जाती है carboxylic acid से जो हमारा primary alcohol बनता है वो प-, होके जाता है। पहले हमें ये जो carboxylic acid है ये कन्वर्ट होता है एल्डिहाइड के अंदर। Carboxylic acid पहले कन्वर्ट होगा एल्डिहाइड के अंदर, एल्डिहाइड पे कन्वर्ट होने के बाद हमारे पास हमारा primary alcohol बनेगा। एल्डिहाइड पे कन्वर्ट होने के बाद हमें हमारा primary alcohol मिलेगा।
यहां तक बात क्लियर, यहां तक बात सिंपल। अब थोड़ी सी बात यहां पे एक चीज जो हमें और पता होनी चाहिए कि अगर मैं यहां पे मैंने दो reducing agent यूज किए हैं, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड और Diborane. तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड जो है LiAlH4, इसकी खास बात क्या है, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग reducing agents है। इसकी खास बात क्या है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग reducing agents है। तो बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो इसका ड्रॉबैक हमारे पास क्या होता है कि अगर carboxylic acid में ध्यान दीजिएगा, अगर carboxylic acid के अंदर COOH ग्रुप को छोड़ के कोई और ग्रुप भी हो, जैसे सपोज हमारे पास कोई हेलोजन लगा हो, क्लोरो ब्रोमो कुछ हेलोजन लगा हो, कोई ईस्टर ग्रुप लगा हो या कोई नाइट्रो ग्रुप लगा हो, तो उनकी भी रिडक्शन कर देगा ये, उनकी भी ये रिडक्शन कर देगा, उनकी भी रिडक्शन हमारे पास हो जाएगी। तो ये स्पेसिफिक नहीं है, यहां तक ध्यान रखिएगा। अगर सिंपल carboxylic acid है, RCOH ग्रुप ही लगा है और कोई भी और फंक्शनल ग्रुप उस carboxylic acid में नहीं लगा हुआ है, कोई और फंक्शनल ग्रुप और नहीं लगा हुआ है, तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, तो हम लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड यूज कर लेंगे, तो हमारे पास सिंपल primary alcohol ही मिलेगा। पर अगर कोई और फंक्शनल ग्रुप भी लगे हुए हैं, कोई और फंक्शनल ग्रुप भी लगे हुए हैं, तो उनकी भी रिडक्शन हो जाएगी, उनकी भी रिडक्शन हो जाएगी। हमारी स्पेसिफिक रिडक्शन नहीं रहेगी सिर्फ और सिर्फ carboxylic acid ग्रुप की। तो अगर हमें carboxylic acid ग्रुप के लिए स्पेसिफिक करनी है तो हम सिर्फ B two H six diborane को प्रेफर करते हैं। By B two H six diborane जो है वो इतना स्ट्रांग नहीं है as compare to lithium aluminium hydride, तो ये सिर्फ और सिर्फ COH ग्रुप की रिडक्शन ही करता है, सिर्फ और सिर्फ carboxylic acid की रिडक्शन ही करता है। ये बात हमें ध्यान रखनी चाहिए। तो यहां तक बात होगी हमारे इस रिडक्शन के रिएक्शन की। रिएक्शन की खास खास बातें क्या है वो हमने डिस्कस कर ली। अब आते हैं इसके अगले मुद्दे पे, जो है मेन मुद्दा, जो इसका कंसेप्ट समझने के लिए इसके मैकेनिज्म को समझते हैं। मैकेनिज्म की बात, चलिए अब इस रिएक्शन के मैकेनिज्म की जब मैं बात कर रहा हूं तो मैंने reducing agents हमने क्या यूज किया है, हमने यूज किया है लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड LiAlH4। तो पहले स्टेप में मेरे पास लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड जो है वो टूट के बना मेरे पास Li positive AlH4 negative. यहां तक बात सिंपल, खत्म, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पर उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद मेरे पास हुआ, मेरे पास है carboxylic acid. अब यहां पे हमें मैकेनिज्म समझने की जरूरत है, यहां पे हम मैकेनिज्म को समझने की कोशिश करेंगे। अब मेरे पास carboxylic acid है, carboxylic acid पे मुझे पता है एक कार्बोनिल ग्रुप लगा है, C double bond O, C double bond O यहां पे लगा हुआ है। कार्बोनिल ग्रुप की खास बात क्या होती है, ऑक्सीजन मेरे पास इलेक्ट्रोनेगेटिव, ऑक्सीजन मेरे पास इलेक्ट्रोनेगेटिव, इलेक्ट्रोनेगेटिव का मतलब इलेक्ट्रॉन बॉन्ड के अपनी तरफ खींचेगा, बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन वो अपनी तरफ खींचेगा। अब यहां पे मुझे एक चीज कंसेप्ट बेसिक पता है, यूनिवर्सल सत्य, एक बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन दो, एक बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन दो। अब अगर ये इलेक्ट्रॉन यहां पे अपनी तरफ खींच रहा है तो इसके ऊपर आया पार्शियल नेगेटिव चार्ज, इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज होता है नेगेटिव, इलेक्ट्रॉन बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हुए ऑक्सीजन की तरफ। मेरे पास कार्बन के ऊपर आया पार्शियल पॉजिटिव चार्ज, कार्बन के ऊपर आया पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। अब यहां पे इलेक्ट्रॉन हो गए कम, इस कार्बन के पास इलेक्ट्रॉन हो गए कम, क्यों? ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन खींच लिए, ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, कार्बोनिल ग्रुप की यही खास प्रॉपर्टी हम पढ़ते आ रहे हैं, हमें समझ आ रही है चीज। अब क्या हुआ, अब यहां पे भी टूट के AlH4 नेगेटिव बना हुआ है, यहां पे भी AlH4 नेगेटिव बना हुआ है। ये हाइड्रोजन कहेगा भाई साहब एक बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन दो, एक बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन दो। अब ये हाइड्रोजन भाई साहब इस कार्बन से कहेगा कि अगर इलेक्ट्रॉन आपके खींचे जा रहे हैं, खींचे जाने दो, जाने दो, कोई दिक्कत नहीं है, मैं यहां से इलेक्ट्रॉन लेते हुए अपने आपके पास आ रहा हूं, यहां से इलेक्ट्रॉन लेते हुए आपके पास आ रहा हूं, तो मेरे पास क्या बनेगा, आर कार्बन, यहां से बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन गए ऑक्सीजन के ऊपर, सिंगल बॉन्ड बचा, ऑक्सीजन के ऊपर आ गया नेगेटिव चार्ज, ऑक्सीजन के ऊपर एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आया, उसका आ गया नेगेटिव चार्ज। और यहां पे मेरे पास जो दो इलेक्ट्रॉन बॉन्ड के एज इट इज जुड़ गए हाइड्रोजन के, और मेरे पास यहां पे है OH ग्रुप, मेरे पास यहां पे है OH ग्रुप। यहां तक बात सिंपल क्लियर, किसी को कोई दिक्कत नहीं। अब यहां तक बात होगी क्लियर। अब जब हमने रिएक्शन पढ़ा था, जब हमने रिएक्शन पढ़ा था सेकंड स्टेप में क्या हुआ था, नीचे उसके क्या था, hydrolysis, acid H3O positive, acidic hydrolysis. तो अब क्या होगा, अब समझिए, ऑक्सीजन के ऊपर जब नेगेटिव चार्ज आया, ऑक्सीजन के ऊपर जब नेगेटिव चार्ज आया, यहां पे मेरे पास एसिडिक हाइड्रोलिसिस हो रही है, H2OH positive, H2OH positive. ऑक्सी, इस ऑक्सीजन के ऊपर क्या है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, इस ऑक्सीजन के ऊपर क्या है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब क्या होगा, ये अपने एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन फिर छोड़ेगा कार्बन के ऊपर, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा कार्बन के ऊपर, कार्बन की वैलेंसी होगी पूरी, कार्बन की वैलेंसी होगी पूरी, कार्बन की वैलेंसी जैसे ही पूरी हुई, अब एक बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन दो, एक बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन दो, तो यहां से ये इलेक्ट्रॉन लेते हुए जुड़ेंगे H पॉजिटिव के साथ, ये मेरे पास जुड़ के बन जाएगा वाटर का मॉलिक्यूल, वाटर का मॉलिक्यूल निकल गया बाहर। यहां पे क्या बचा, यहां पे ध्यान से देखिए क्या बचा, R C double bond O और हाइड्रोजन। ये मेरे पास क्या आ गया, मेरे पास आ गई एल्डिहाइड, मेरे पास आ गई एल्डिहाइड। यहां तक बात क्लियर। तो मैंने पहले ही कहा था carboxylic acid reduction कहां से होते हुए जाती है, carboxylic acid से पहले बनेगा एल्डिहाइड। अब एल्डिहाइड से मेरे पास बनेगा primary alcohol. अब एल्डिहाइड से primary alcohol के लिए भी सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है, सेम चीज A L H three, A L H four negative, एक बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन दो। अब इस एल्डिहाइड के पास भी तो कार्बोनिल ग्रुप है, इस एल्डिहाइड के पास भी तो कार्बोनिल ग्रुप है, सेम चीज, ये इलेक्ट्रॉन खींचेगा अपनी तरफ, पार्शियल नेगेटिव चार्ज, यहां से इलेक्ट्रॉन के साथ लेते हुए हाइड्राइड जाएगी कार्बन के ऊपर, मेरे पास क्या बनेगा, आर सी ओ नेगेटिव, यहां जुड़ गई हाइड्रोजन, यहां जुड़ गई हुई पहले से हाइड्रोजन। यहां तक बात क्लियर, यहां तक बात क्लियर। अब तो आगे सिंपल है, आगे क्या है, सिंपल हाइड्रोलिसिस। अब मेरे पास अगर सिंपल हाइड्रोलिसिस हो रही है एच थ्री ओ पॉजिटिव, मतलब H पॉजिटिव जुड़ जाएगा यहां पे, मेरे पास फाइनली आ गया मेरे पास मेरा primary alcohol, मेरा primary alcohol. यहां तक बात सिंपल। तो ये था पूरा का पूरा reduction of carboxylic acid का मैकेनिज्म। आई होप आपको समझ आया होगा। कोई भी डाउट होगा बच्चों तो कमेंट करके जरूर पूछिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके हर डाउट को सॉल्व करने की। Thank you.